दोस्तों अगर आपका फ़ोन भी पुराना हो गया है और आप चाहते हैं कि अपने phone ko naya बनाया जाए तो आप सोचते हैं ऐसा कैसे हो सकता है, लेकिन दोस्तों आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं, क्योंकि आज मैं आपको आपके फ़ोन की सिर्फ पांच छोटी छोटी ट्रिक्स बताऊंगा जिनकी मदद से दोस्तों आप अपने पुराने से पुराने फ़ोन को बिल्कुल नया बना सकते हैं। और फिर यकीन माना दोस्तों कि आपका फ़ोन ना तो हैंग होगा ना लैग करेगा, अगर स्लो चार्ज होता तो बिल्कुल fast चार्ज होगा, गर्म नहीं होगा, इंटरनेट सुपर fast चलेगा, नेटवर्क बिल्कुल फुल रहेगा, तो मतलब कोई भी प्रॉब्लम आपके फ़ोन में नहीं होगी। लेकिन लेकिन दोस्तों आपको इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना होगा। अगर आप पूरी वीडियो नहीं देखेंगे, बीच में छोड़ देंगे, फिर आपको इसका कोई फ़ायदा नहीं होने वाला। तो आप वीडियो पूरी ज़रूर देखना क्योंकि वीडियो बहुत ही ज़्यादा आपके लिए काम की होने वाली है। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले आप लोग यहाँ पर इस बटन को प्रेस करके वीडियो को लाइक कर दीजिए, उसके बाद सब्सक्राइब वाले बटन को प्रेस करके चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर दीजिए। इतना करने के बाद दोस्तों आपको नीचे कमेंट बॉक्स में जाना और कमेंट बॉक्स में आपको एक अच्छी सी कमेंट लिख देनी है। आपको कमेंट बॉक्स में nice video, awesome, very good, very nice लिख के सेंड कर देना है। उसके बाद बैक आना, उस वीडियो को आपके जितने भी दोस्त हैं, व्हाट्सएप पर ग्रुप्स हैं, वहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करना है। आप जैसे इतना कुछ कर लेते हैं तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो दोस्तों चलिए फ़ौरन वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि आपको अपने फ़ोन में सिर्फ पांच ऐसी कौन सी ट्रिक्स करनी है जिसे करने के बाद आपका फ़ोन बिल्कुल नया हो जाएगा। तो सबसे पहली प्रॉब्लम जो सेटिंग के बारे में बताने जा रहा हूँ, उसे करने से दोस्तों क्या होगा कि आपके फ़ोन में जो नेटवर्क है वो हमेशा फुल रहेंगे, इंटरनेट बिल्कुल fast चलेगा। अब दोस्तों क्या होता है कि हमारे फ़ोन में जो ये नेटवर्क की सेटिंग होती है ये हमेशा पुरानी रहती है क्योंकि हम उसके ध्यान नहीं देते हैं, तो हमें इसे नया करना है। तो नया करने के लिए क्या करना है दोस्तों, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पर आपको सिस्टम में जाना है और दोस्तों यहाँ पर आपको रीसेट फ़ोन का ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर आपको टैप करना है। आपको फ़ोन रीसेट नहीं करना है, आपको यहाँ पर ऊपर रीसेट वाईफाई सेटिंग मिलेगी या reset Bluetooth and network setting के नाम से सेटिंग होगी, तो इसी पर दोस्तों आपको टैप करना है, इसे ओपन करना है और यहाँ पर आपको रीसेट का ऑप्शन दिखाई देगा, तो इसे आपको रीसेट करना है। यहाँ पर आपके फ़ोन का जो भी लॉक वगैरह है वो आपको डाल देना है और ऐसे कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पर आपकी सेटिंग जो है नेटवर्क की रीसेट हो जाएंगी और आपका नेटवर्क जो है वो रीसेट होकर नया नेटवर्क आ जाएगा और अब आप देखते हैं बिल्कुल फुल नेटवर्क आ चुका है। तो अब इससे दोस्तों आपका इंटरनेट वगैरह जो है वो काफ़ी fast चलेगा और आपके फ़ोन में नेटवर्क भी बिल्कुल फुल हो जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं कुछ देर पहले फुल नहीं था, लेकिन अब हमारे फ़ोन में नेटवर्क फुल हो चुका है। अब दोस्तों आपको सेकंड सेटिंग करनी है, तो सेकंड सेटिंग करने के लिए दोस्तों आपको डेवलपर ऑप्शन में जाना है। तो आपको सेटिंग में जाना, सबसे नीचे आपको डेवलपर ऑप्शन की सेटिंग मिलेगी, तो यहाँ पर आपको आना है। और अब दोस्तों यहाँ पर आपको छोटी छोटी दो सेटिंग करनी है।
तो दोस्तों इन दोनों सेटिंग्स को मैं आपको ढूंढ लेता हूं, फिर आपको दिखाता हूं कि कौन सी सेटिंग है और ये दोस्तों आपके फ़ोन के लिए कितना ज़्यादा ज़रूरी है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना हो, नीचे यहाँ पर आपको ऐप्स वाले कॉलम में जाना और यहाँ पर आपको don't keep activities की सेटिंग मिलेगी। तो आपको सबसे पहले इसे ऑन कर देना है, ये ऑफ हो गया। अब इसे ऑन करने से क्या होगा कि दोस्तों आप जब भी कोई एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हो, चाहे वो फेसबुक हो एप्लीकेशन हो, चाहे व्हाट्सएप हो, इंस्टाग्राम, कोई भी हो, और उसे बंद कर देते हैं तो क्या होता है कि वो एप्लीकेशन बैकग्राउंड में एक्टिव रहता है, जो आपके फ़ोन को स्लो करता है, हैंग करता है, लैग करता है। तो अगर आप इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो जितनी देर आप एप्लीकेशन चलाएंगे तब तो ठीक है, लेकिन जैसे ही उस एप्लीकेशन से बाहर निकलेंगे तो बैकग्राउंड में वो एप्लीकेशन एक्टिव नहीं रहेगा। तो ये सेटिंग दोस्तों आपको हमेशा अपने फ़ोन में ऑन करके रखनी है। उसके बाद नीचे आपको बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट की सेटिंग मिलेगी, तो यहाँ पर आना है और यहाँ पर दोस्तों हर एक फ़ोन में ये स्टैंडर्ड लिमिट पर सेट होता है। अब इससे होता क्या है कि जब आप स्टैंडर्ड लिमिट पर सेट करके रखते हैं या कंपनी की तरफ से सेट होता है तो हमारे फ़ोन के बैकग्राउंड में बहुत सारे प्रोसेस चलते रहते हैं, तो इसे आपको नो बैकग्राउंड पर कर देना है। अब इससे दोस्तों आपके फ़ोन में बैकग्राउंड में कोई भी प्रोसेस नहीं होगा, तो आपका फ़ोन कभी भी स्लो नहीं होगा, हैंग नहीं करेगा, लैग नहीं करेगा। तो आपको डेवलपर में ये सेटिंग ऑन कर देनी है छोटी छोटी दोनों। उसके बाद यहाँ से आपको बाहर निकल आना है। और अब दोस्तों आपको अपने फ़ोन में तीसरी सेटिंग करनी है। उसे करने के बाद दोस्तों आपके फ़ोन का टच वगैरह बिल्कुल जो है fast हो जाएगा। तो इसके लिए दोस्तों आपको सेटिंग में जाना है, नीचे आएंगे, हर फ़ोन में डिस्प्ले एंड ब्राइटनेस की सेटिंग होती है, तो यहाँ पर आपको आना है और यहाँ पर दोस्तों आपको थोड़ा सा नीचे आना है तो एक सेटिंग मिलेगी अल्ट्रा टच के नाम से, तो यहाँ पर आपको आना है और यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, स्वाइप स्पीड, मोशन स्पीड। अब दोस्तों ये नॉर्मल पर सेट है, यहाँ पर आप देखते हैं, तो इसे आपको अल्ट्रा fast पर कर देना है। उसके बाद मोशन स्पीड और इसे भी आपको fast पर कर देना है। अब इससे दोस्तों आपके फ़ोन की जो स्पीड है वो बहुत ज़्यादा fast हो जाएगी और आपका फ़ोन बहुत ही fast चलेगा। फिर आपको बैक आना है और बैक आने के बाद यहाँ पर आपको स्क्रीन रिफ्रेश रेट की सेटिंग मिलेगी, तो यहाँ पर आना है और ये ऑटो स्विच पर सेट होगा दोस्तों, या सिक्सटी हर्ट्ज या नाइन्टी हर्ट्ज पर सेट होगा, तो इसे आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज पर सेट कर देना। इससे दोस्तों आप अपने फ़ोन के किसी भी पेज को वगैरह को जब रिफ्रेश करेंगे तो बहुत जल्दी जल्दी पेज जो है आएगा रिफ्रेश होके। ओके, तो ये दोस्तों सेटिंग आपको चौथे नंबर की करनी है, इससे आपका फ़ोन बहुत ज़्यादा fast रहेगा। और अब लास्ट में दोस्तों आपको एक सेटिंग और करनी है, जिसे करने के बाद अगर आपके फ़ोन में हीटिंग प्रॉब्लम है, गर्म होता है, तो बिल्कुल भी आपका फ़ोन गर्म नहीं होगा। तो इसके लिए आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है, आपको सेटिंग में थोड़ा सा नीचे लोकेशन की सेटिंग मिलेगी, यहाँ आना है, लोकेशन को बंद नहीं करना है, नीचे लोकेशन सर्विसेज में जाना और यहाँ पर आपको दो सेटिंग दिखाई दे रही है, वाईफाई स्कैनिंग, ब्लूटूथ स्कैनिंग, दोनों ऑन है, तो आपको इन दोनों को बंद कर देना है। अब दोस्तों इन दोनों को बंद करने से क्या होगा कि आपके फ़ोन के बैकग्राउंड में जब ये स्कैन करते हैं ब्लूटूथ और वाईफाई कनेक्शन को, तो आपका फ़ोन बहुत गर्म होता है, स्लो हो जाता है। तो बस दोस्तों इतनी सेटिंग्स ऑन कर लीजिए, उसके बाद दोस्तों आप देखेंगे कि आपका फ़ोन बहुत ज़्यादा fast चलेगा। आप कोई भी जो है ओपन करेंगे एप्लीकेशन वगैरह, फ़ौरन जो है फटाफट आप देखते ओपन हो जाएगी।
कितनी जल्दी दोस्तों यहाँ पर आप देखते हैं हमारा पेज जो है लोड हो रहे हैं। तो है ना कितनी ज़बरदस्त ट्रिक। तो दोस्तों यही था इस वीडियो में। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.